गाइस आज के इस video में आपको मोबाइल ऑर्डर करके दिखाने वाला हूं flipkart से। कई लोग मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे अगर हमें फर्स्ट टाइम flipkart से मोबाइल ऑर्डर करना और हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो हम कैसे ऑर्डर कर सकते हैं। तो गाइस आज के इस video में आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि अगर आप मोबाइल का ऑर्डर कर रहे हैं तो आपको उसमें क्या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए और आपको कैसे फर्स्ट टाइम flipkart Se Order करना है। पूरा कंप्लीट प्रोसेस आज के इस video में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम video को स्टार्ट करते हैं। लेकिन आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक इस video को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले VIDEO को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं गाइस। सबसे पहले आपने flipkart की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना अपने मोबाइल में। उसके बाद गाइस आपने इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो फर्स्ट टाइम आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। अभी आप इसके होम पेज पे आ जाएंगे, इस प्रकार से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। तो सबसे पहले गाइस आपको इसमें साइन अप करना होगा, यानी कि अपना एक अकाउंट क्रिएट करना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए बहुत ही बेसिक सिंपल फॉर्मूला होता है कि आपको यहाँ पे आपको अकाउंट का बटन दिखाई देगा नीचे, आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे लॉगिन का बटन दिखाई देगा आपको, तो लॉगिन वाले बटन पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कर सकते हैं या आप अपनी ईमेल आईडी एंटर कर सकते हैं और उसके बाद आपने इसमें साइन अप कर लेना है। जैसे ही आप अपना ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर एंटर करेंगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी जो भी आपने एंटर किया होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी को आपने एंटर करके वेरीफाई वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई करेंगे आपका अकाउंट इसमें लॉगिन हो जाएगा, यानी कि आपने flipkart पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है, साइन अप कर लिया है। अब गाइस आपने होम पेज पे आ जाना है। अब होम पेज पे आके आपको प्रोडक्ट सर्च करना है। जिस आइटम का भी आप ऑर्डर करना चाहते हैं, मोबाइल है, टीवी है, इलेक्ट्रॉनिक या फैशन के कोई भी प्रोडक्ट है, आपने उसको सर्च करना है। तो सर्च करने के लिए गाइस आपने सर्च बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप टाइप करके भी सर्च कर सकते हैं या फिर आपको यहाँ पे वॉइस रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पे क्लिक करके भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं मोबाइल का ऑर्डर करके आपको दिखाने वाला हूं, तो मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है कि किस मोबाइल का मुझे ऑर्डर करना है। तो आप भी उसी प्रकार से सर्च करके अपने लिए प्रोडक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सर्च करने के लिए मुझे यहाँ पे वीवो का मोबाइल ऑर्डर करना है, तो मैं वीवो का मोबाइल आपको ऑर्डर करके दिखाता हूँ। मैंने वीवो लिख के वीवो मोबाइल्स और सर्च किया। जैसे मैं इस पर लिख के सर्च करूंगा, अब ये जो पहले नंबर पे ऑर्डर आ रहा है, यानी कि सॉरी प्रोडक्ट आ रहा है, मोबाइल आ रहा है, मैं इसका आपको ऑर्डर करके दिखाने वाला हूं। तो गाइस ये जो अभी आप देख रहे होंगे वीवो का मोबाइल है, इसका जो प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। अब मैं आपको इस पर क्लिक करके दिखाऊंगा। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, प्रोडक्ट यहाँ पे सामने आ जाएगा। अब मैं गाइस आपको बताता हूँ कि आपको प्रोडक्ट के अंदर क्या क्या चीज़ देखनी होती है। तो जैसे कि ये तो डिपेंड करता है गाइस कि हम कौन सा प्रोडक्ट ऑर्डर कर रहे हैं। अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, उसमें अलग अलग चीज़ें हमें देखनी होती हैं। तो मान लीजिए मोबाइल है, तो मोबाइल में बेसिकली हमें क्या क्या चीज़ देखनी होती है। सबसे पहले तो हमें उसका प्राइस देखना होता है, प्राइस कितना है। तो प्राइस आपको क्या दिखाई देगा, थोड़ा सा आप नीचे आएंगे स्क्रॉल डाउन करके और यहाँ पे आपको प्राइस दिखाई दे जाएगा। ये आप देखेंगे गाइस जो प्राइस आ रहा है इसका बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये आ रहा है और जो इसकी एम आर पी है वो अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये थी, जो कि बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये हमें मोबाइल मिल जाएगा।
प्राइस देखने के बाद गाइस आपको जो ब्रांड वगैरह वो तो आपको पता ही होगा। उसके बाद गाइस इसके फीचर्स देखने हैं, कॉन्फ़िगरेशन देखनी है। फीचर्स में यानी कि आपको क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे, ये फाइव जी है, फोर जी है, और इसके अंदर रैम कितनी है, स्टोरेज कितना है, कैमरा कौन सा है, प्रोसेसर कौन सा है, डिस्प्ले कौन सी है, बैटरी कितने एम एच की है, चार्जर कौन सा आएगा, ये काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखनी होती है एक मोबाइल को ऑर्डर करते वक्त। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद आपको कलर ऑप्शन कौन कौन से मिल रहे हैं, क्या वो आपको पसंद है या नहीं है, डिस्प्ले कैसी है, फ्रंट कैमरा कितने एम बी का है, तो हर एक चीज़ को आपने देख लेना है। और डिटेल कहाँ पे देखने के लिए मिलती है आपको, सारी डिटेल्स गाइस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। ये आप देखेंगे नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करके आना और यहाँ पे आपको हर एक डिटेल प्रोडक्ट की देखने के लिए मिल जाती है। ये आप देखेंगे गाइस हाईलाइट्स में आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि सिक्स जी बी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम है, यानी कि एक सौ अट्ठाईस जी बी तक का इसका स्टोरेज है और सिक्स जी बी रैम के साथ ये आता है। प्रोसेसर है मीडिया टेक प्रोसेसर है और इस हिसाब से रियर कैमरा जो है पचास मेगापिक्सल प्लस टू मेगापिक्सल का है, फ्रंट कैमरा एट मेगापिक्सल का है, डिस्प्ले इसकी six point five eight inch की है, full H D L C D display है, बैटरी पाँच हज़ार एम एच की है, नेटवर्क टाइप कौन सा है तो ये five G four G three G सारा है, डबल सिम है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा, हैंडसेट मिलेगा यानी कि मोबाइल होगा, यूएसबी पावर अडाप्टर होगा, यूएसबी केबल होगी और सिम इजेक्ट टूल होगा और फ़ोन का केस होगा यानी कि फ़ोन का कवर होगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपने इस तरीके से इसकी देख लेते होंगे, सब कुछ डिटेल में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब कलर ऑप्शन कौन कौन से अवेलेबल हैं और इसमें कॉन्फ़िगरेशन क्या चेंज कर सकते हैं आप, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे कलर्स वाले ऑप्शन पे तो पांच कलर्स इसमें आपको देखने के लिए मिलेंगे। ऑरेंज कलर है, गोल्ड कलर है, ब्लैक कलर है, ग्रीन कलर है। तो मैं जो आपको ऑर्डर करके दिखाऊंगा ये जो है ब्लू कलर है गाइस, मैरीन ब्लू कलर है और एक सौ अट्ठाईस G B plus six G B वाला मैं आपको ऑर्डर करके दिखा रहा हूँ। तो ब्लू कलर का जो मोबाइल है गाइस ये बारह नौ सौ निन्यानवे रुपये का है, तेरह हज़ार रुपये का इसका प्राइस है। तो मैं आपको इसका ऑर्डर करके दिखाने वाला हूँ, सारी चीज़ें आपने चेक कर लेनी है। अब एक चीज़ गाइस मैं आपको और बता दूं कि आपको क्या देखना होता है, प्रोडक्ट का आपको रिव्यू चेक करना होगा। तो प्रोडक्ट का रिव्यू चेक करने के लिए गाइस आपने एकदम लास्ट में आना है, स्क्रॉल डाउन करके जैसे आप लास्ट में आएंगे तो प्रोडक्ट का रिव्यू यानी कि जिन लोगों ने प्रोडक्ट ये खरीद रखा मोबाइल उन लोगों ने इसके कॉन्फ़िगरेशन, इसका रिव्यू कैसा दिया है, तो आपको यहाँ पर रिव्यू मिल जाएगा, आप वो पढ़ लीजिए लोगों ने कैसा बताया, इसके फोटोज, इमेज, वीडियो वगैरह भी डाले होंगे कि कैसा मोबाइल है, अच्छा बताया बेकार बताया, तो आपको ये फीडबैक पढ़ के आइडिया मिल जाएगा कि ये मोबाइल डिवाइस जो आप ऑर्डर करने वाले हैं वो प्रोडक्ट कैसा है। तो ये सारी चीजें आपने जब आप चेक कर लेंगे फाइनली तो आपने बाय now वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप बाय now वाले बटन पे क्लिक करेंगे अब आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। अगर आपको कोई एडिशनल एसेसरीज ऐड करनी है तो ये आपको रिकमेंड करेगा, आप इसको स्किप करके कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे आप इसको कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का इंटरफेस नजर आएगा। अब गाइस आपने यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है, ये जो प्रोडक्ट है आपके कार्ट में ऐड हो जाएगा। जैसे कार्ट में ऐड हो जाएगा तो आपको गाइस यहाँ पे सबसे पहले अपना एड्रेस ऐड करने के लिए बोलेगा, तो आप चेंज एड्रेस वाले बटन पे अपना एड्रेस को चेंज कर लीजिए, या अगर आपका एड्रेस इसमें अभी तक ऐड नहीं है तो आप new address add new address वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको अपना एड्रेस ऐड कर देना है, सारा जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है। जैसे आप एड्रेस ऐड कर लेंगे, प्राइस वगैरह आपको प्रोडक्ट वगैरह सब कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे आपको यहाँ पे ये दिखा देगा कि इस आइटम को डिलीवर कब किया जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हैं deliver by eleven P M tomorrow.
तो कल ऑर्डर मुझे डिलीवर हो जाएगा। ऐसे आप जब एड्रेस डाल देंगे तो आपको पता चलेगा एग्जैक्टली कि डिलीवर आपका जो प्रोडक्ट है वो कब होगा आपके एड्रेस पे, क्योंकि लोकेशन के हिसाब से टाइम थोड़ा कम बढ़ती हो जाता है। उसके बाद गाइस आपने कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से इंटरफेस नजर आएगा। अब आप आ जाएंगे पेमेंट वाले ऑप्शन पे। तो गाइस यहाँ पे आपको पेमेंट करने के लिए तीन चार ऑप्शन मिलेंगे। यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं, credit card, debit card, net banking के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, या फिर कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन अवेलेबल है तो आप कैश ऑन डिलीवरी भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो इसमें गाइस सीओडी ऑप्शन अवेलेबल है। अगर आपको सीओडी ऑर्डर करना है तो आप सीओडी ऑप्शन को चेक कर लीजिए, उसके बाद सीओडी ऑर्डर भी कर सकते हैं। तो मैं जो इस ऑर्डर की पेमेंट करूंगा वो क्रेडिट कार्ड से करूंगा, क्योंकि क्रेडिट कार्ड से मुझे ईएमआई पे फोन परचेस करना है। तो मैं आपको क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करके दिखाता हूं। तो पेमेंट के ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद गाइस आपने कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो अब आपने गाइस पेमेंट कर देनी है। आपको पेमेंट वाले ऑप्शन पे ले जाएगा। यहाँ पे आप जैसे पेमेंट करेंगे, पेमेंट करते ही गाइस आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो गया है। तो इस प्रकार से गाइस आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। तो आप गाइस स्क्रीन पे आप देख सकते हैं मेरा ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस हो गया है और ये ऑर्डर मुझे डिलीवर हो जाएगा कल। तो इस प्रकार से गाइस आपने अपने लिए न्यू मोबाइल का ऑर्डर कर लेना है flipkart से। बहुत ही आसान होता है ऑर्डर करना। तो I hope guys कि आपको प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है या आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी डेफिनेटली हेल्प करूंगा। आप सभी से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक इस VIDEO को लाइक एंड शेयर नहीं किया है तो प्लीज VIDEO को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। मिलते हैं अगले VIDEO में, तब तक के लिए जय हिंद।